Hello friends, welcome to the class. My name is Sudhir. Let's start today's session. एक इंपॉर्टेंट अपडेट है legal metrology packaged commodities rule से रिलेटेड। सेंट्रल गवर्नमेंट ने इसमें एक इंपॉर्टेंट चेंज किया है। क्यूआर का रोल जो है बहुत ज़्यादा बढ़ा दिया है। क्यूआर मतलब क्विक रिस्पांस। तो इस वीडियो में डिटेल से समझने की कोशिश करेंगे कि क्यूआर क्या चीज़ है, कैसे इतना ज़्यादा इन्फॉर्मेशन ये होल्ड करता है क्यूआर, कितना इन्फॉर्मेशन होल्ड कर सकता है, उसकी टेक्निकल डिटेल्स हम लोग इस वीडियो में समझने की कोशिश करेंगे। साथ ही साथ जो legal metrology packaged commodities rules है, इसमें क्या चेंज किया गया है, इससे पहले वाला रूल क्या कहता था, उन सभी चीज़ों को डिटेल से समझने की कोशिश करेंगे इस वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं। अगर आपको हिस्ट्री एंड कल्चर की क्लासेस देखनी है तो Unacademy पर अभिषेक श्रीवास्तव सर की क्लासेस देख सकते हैं। कूपन कोड है TT100 करके। Now legal metrology packaged rule 2022, इससे पहले एक बारी 2011 में चेंजेस हुए थे और उसके बाद ये सेकेंड अमेंडमेंट है इस legal metrology package commodity rule में। तो एक ऐसा कह सकते हैं कि सेकेंड अमेंडमेंट रूल 2022, ठीक है। तो चलिए डिटेल से समझते हैं। सबसे पहली बात, सेंट्रल गवर्नमेंट ने किस वाले रूल में चेंज किया है। सेंट्रल गवर्नमेंट ने metrology का मतलब होता है माप तौल, माप तौल, नाप विधि इसको बोलते हैं हिंदी में, नाप विधि, ठीक है, नाप विधा। तो metrology जो Packaged Commodities हैं, जो Packaged Commodities जो जिसको जो जो पैक किए जाते हैं, उससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट चेंज किए गए हैं। तो क्या चेंज किया गया है? चेंज ये किया गया है डिपार्टमेंट ऑफ Consumer Affairs के द्वारा। इंपॉर्टेंट है ये पॉइंट। किसने चेंज किया है? Department of Consumer Affairs. Okay, इन्होंने क्या चेंज किया है? एक चेंज इसमें ये किया है कि अलाउ कर दिया है इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट को, जितने भी इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट्स हैं उन सभी इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट के लिए मैंडेटरी कर दिया है declaration through QR. QR code के थ्रू क्या करेंगे, एक पीरियड ऑफ टाइम, एक साल के लिए, 1 year of the period of time, एक साल के लिए क्या करेंगे, इस जो भी इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट होगा, जो भी इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट होगा उस इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट के बारे में डिटेल जानकारी। देखो एक सिंपल सा एक बॉक्स होता है, उस बॉक्स में आप पूरी डिटेल जानकारी नहीं दे सकते किसी भी प्रोडक्ट के बारे में। तो अगर आप किसी भी प्रोडक्ट के बारे में डिटेल जानकारी देना चाहते हैं तो उसमें एक क्यूआर बना दीजिए, क्यूआर बना दीजिए, क्यूआर बन जाएगा तो वो इंफॉर्मेशन क्यूआर में आप डाल सकते हैं। अब जब कोई व्यक्ति उस क्यूआर को स्कैन करेगा तो स्कैन करने के बाद वो स्कैनर लेके जाएगा मेन वेबसाइट पे, जहां उस क्यूआर के थ्रू वो ढेर सारे इंफॉर्मेशन उस प्रोडक्ट के बारे में ले सकेगा।
जो चीज़ें उस पर लिखी नहीं है उन गैर लिखी चीज़ों को भी अगर आपको पढ़ना है तो क्यूआर में सारा इंफॉर्मेशन डाल दीजिए, कोई स्कैन करेगा तो स्कैन करके उनको सारा का सारा इंफॉर्मेशन मिल जाएगा। एक क्यूआर का मैं एग्जांपल देता हूँ, एक बड़ी सी वेबसाइट है, सपोज करो कि आपने कोई एक वेबसाइट खोली हुई है, ठीक है, पूरी एक, पूरा एक पेज दिख रहा है आपको, लेकिन आप चाहते हैं कि एक सिंगल सा क्यूआर बना के हम किसी को ट्रांसफर कर दें, पूरा वेबसाइट का टेक्स्ट ना दें, तो गूगल एक फैसिलिटी प्रोवाइड करता है जिसके तहत आप कोई भी पेज को क्या करते हैं, क्यूआर में कन्वर्ट कर सकते हैं। जब आप क्यूआर में कन्वर्ट करेंगे तो आप क्यूआर ही सामने वाले को भेजेंगे। जब सामने वाले के पास क्यूआर जाएगा तो क्यूआर को स्कैन करके वो पूरा पेज उस पेज पे पहुंच सकता है जिस पेज को आप पढ़वाना चाहते थे सामने वाले को। समझ में आया इतनी बात तो ठीक है, नहीं समझ में आएगा तो आगे आपको और डिटेल से समझ में आएगा चीज़। नाउ सेंट्रल गवर्नमेंट ने कहा है कि अब पैकेज्ड जो भी इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट्स हैं उसमें आप सारा इंफॉर्मेशन तो देंगे ही देंगे, साथ ही साथ एक क्यूआर देंगे जिससे क्या होगा और डिटेल्ड इंफॉर्मेशन जो आप जगह की कमी होने के कारण से उस पैकेट पे नहीं लिख पा रहे हैं उसमें आप क्या करेंगे, क्यूआर की मदद से आप सारे इंफॉर्मेशन उसमें डालेंगे। कैसे डालेंगे आगे समझते हैं। इस प्रकार का कुछ क्यूआर होता है। क्यूआर और बार कोड आपने दो चीजें देखी होंगी। QR Code, यह है QR Code और यह है बार कोड। यह है बार कोड। बार कोड जो है इंफॉर्मेशन सिंगल साइडेड रखता है। देखो दोनों में क्या डिफरेंस है, क्वेश्चन यहां से निकल सकता है दोस्त, बहुत बहुत इत्मीनान के साथ पढ़ना ये सब चीजें। देखो डेटा जो कंटेन करता है क्यूआर और बार कोड में डिफरेंस क्या है, क्यूआर क्यों लाना पड़ा बार कोड की जगह। पहले तो आपने बार कोड ही देखा, आप पार्ले बिस्कुट उठा के देखते थे, पार्ले जो आप खाते थे उसमें एक बार कोड होता था, लगभग प्रोडक्ट में बार कोड होता है। तो बार कोड से जब इंफॉर्मेशन आप लेते हैं, आपने बार कोड को स्कैन किया, स्कैन करने के बाद बहुत लिमिटेड, बहुत लिमिटेड इंफॉर्मेशन आपको मिल पाती थी, जैसे कि प्रोडक्ट का कॉस्ट क्या है, किस कंपनी ने बनाया है और कुछ छोटी सी डिटेल। लेकिन QR Code सिर्फ देखो, क्यूआर ये बार कोड है तो बार कोड जितना भी इंफॉर्मेशन है ना इस साइड में होल्ड करता है, यहाँ पे ही डेटा होल्ड करता है। आप ऐसे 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 चीजें जब आप स्कैन करोगे, आप एक साइड, इस साइड में इंफॉर्मेशन होल्ड नहीं करता है, ठीक है, इस साइड में इंफॉर्मेशन होल्ड नहीं करता है। Contain no data in this side, इस साइड में कोई डेटा नहीं होता, डेटा सारा का सारा ऐसे होता है, ये वाले इसमें डेटा होता है, इस, इस साइड में नहीं डेटा होता, इधर ऐसे से डेटा नहीं होता है, ठीक है। अब देखो QR Code डेटा दोनों साइड कंटेन करता है, एक तो इस साइड भी कंटेन करता है और इस साइड भी कंटेन करता है, दोनों side, both side data container is QR code, ठीक है। तो जो दोनों साइड डेटा कंटेन करता है उसको बोलते हैं QR code. Two D code होता है, थ्री डी कोड नहीं होता है, टू डी कोड होता है, ये भी टू डी होता है, बार कोड भी, लेकिन डेटा सिर्फ सिंगल डायरेक्शनल होता है, बाई डायरेक्शनल, टू डायरेक्शनल नहीं होता है, जिसके चलते ये बहुत कम डेटा अपने पास रख पाता है जो ये आपका बार कोड होता है। बार कोड लेस डाटा और QR Code high data.
High data. QR code high data रखता है, बार कोड कम डेटा रखता है, ये बात आपको समझनी पड़ेगी। ये QR Code का एक एग्जाम्पल है, डेमो मैंने यहाँ पे लगाया है। आई होप QR Code और बार कोड में आपको डिफरेंस समझ में आ गया होगा ना। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ चीज़ें मैंने यहाँ पे लिखी हैं। QR Code क्या होता है? Two dimensional version of bar code होता है। पहले बार कोड था, उसके बाद QR Code आया। QR Code bar code का दो डायमेंशनल वर्जन है, ठीक है। QR का मतलब होता है क्विक रिस्पॉन्स, जो तुरंत इंस्टेंट एक्सेस करना है अगर आपको हिडन इंफॉर्मेशन का, तो आप QR Code का यूज करते हैं, ठीक है। QR Code एक ब्लैक स्क्वायर होता है, इसमें देखो यहाँ ब्लैक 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 है, व्हाइट बैकग्राउंड पे ही होगा। ब्लैक बैकग्राउंड पे एक, एक काम बताएं आपको, कोई कह दे कि ये जो QR Code है चलो हम इसको ब्लैक बैकग्राउंड पे व्हाइट टाइप का ये जो है सर्कल बना देते हैं या आयत बना देते हैं, रेक्टेंगल बना देते हैं, डॉट डॉट दे देते हैं, व्हाइट बना देते हैं, और बैकग्राउंड पीछे जैसे हमने यूज़ किया हुआ है ऐसे ये ब्लैक है और इस पर व्हाइट लिखा हुआ है। लेकिन QR Code में ऐसा पॉसिबल नहीं है। QR Code में सिर्फ व्हाइट बैकग्राउंड काम करेगा, व्हाइट बैकग्राउंड में ब्लैक, ठीक है, तो ये काम करेगा QR Code में। इसके अलावा कोई और ऑप्शन नहीं है आपके पास। स्क्वायर, ग्रिड जो भी है इसका, वो सिर्फ और सिर्फ ब्लैक बैकग्राउंड में ही काम करेगा, व्हाइट बैकग्राउंड में ही काम करेगा, ब्लैक टेक्स्ट। कितना डिजिट ले सकता है ये? तकरीबन सात हजार eighty nine, seven zero eight nine digits को अपने अंदर समा सकता है और तकरीबन four two nine six, four two nine six characters को, four two nine six characters को अपने यहाँ इंटर कर सकता है एक सिंगल QR Code. बहुत इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है, ठीक है। अब कोई भी डिवाइस जो उसके पास कैमरा है, अगर उसको डेटा लेना है, एक्सट्रैक्ट करना है, तो इस QR Code को स्कैन करें। स्कैन करने के बाद डेटा को जो है अपने लिए यूज कर सकते हैं। It was invented in, designed in, ऐसा कह सकते हो कि कब हुआ, 1994 में QR Code जो है डिजाइन किया गया। ओके, QR Code कब डिजाइन किया गया? 1994 में, एक जापान, जापानीज, जापान की एक इंडस्ट्री के द्वारा। बात इतनी समझ में आ गई, इतनी बात QR Code की बड़ी इंपॉर्टेंट थी जो मैंने आपको बतानी थी। अब क्या किया गया है, अब आते हैं अपने जो है legal metrology package commodity rule पे। तो क्या चीज़ चेंज किया गया है? देखो चेंज ये किया गया है कि अब क्या कर दिया गया है कि इंफॉर्मेशन अब मैंडेटरी कर दिया गया है, मैंडेटरी कर दिया गया है जितने भी इलेक्ट्रॉनिक, इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट्स हैं, प्रोडक्ट्स हैं, उन प्रोडक्ट्स को अपने प्रोडक्ट में क्या करना पड़ेगा, QR Code को लगाना पड़ेगा, ताकि जो यूज़र हैं, जो कंज्यूमर्स हैं, उनको क्या हो, ज़्यादा हिडन डिटेल्स पता चल सके आपके प्रोडक्ट के बारे में। तो टेक्नोलॉजी का ग्रेटर यूज हो सकता है। Important declaration to be declared declared effectively. आप जो भी बात कहना चाहते हैं, ये भी नहीं कह सकते भैया पेज कम था हमारे पास, हम सारा बात कैसे लिखते। कई बार कंपनियां कोर्ट में दायर करती हैं, अच्छा गंदा गंदा प्रोडक्ट लॉन्च कर देती हैं, उसके बाद कहती हैं अरे यार हम तो इन्फॉर्मेशन दे नहीं सकते थे क्योंकि जगह कम थी, ठीक है, सारे चीज़ तो हम लिख नहीं सकते वरना दिखेगा नहीं, ऐसा लॉजिक देते हैं। तो उन्होंने कहा कि QR Code में जाके अपने वेबसाइट पे अपलोड करो, QR Code लगाओ और स्कैन करवाओ, तो इफेक्टिवली अपनी इंफॉर्मेशन डिलीवर कर सकती हैं। मैंडेटरी डिक्लेरेशन है कि आपको करना ही है बाबू, आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है। 2011 में चेंज कर दिया गया रूल में, 2022 वाले रूल में अब ये नया चीज है। ये इंपॉर्टेंट बात थी आपके नए metrology अमेंडमेंट रूल से। आई होप कितनी बात आपको समझ में आई होगी, ये सारी इन्फॉर्मेशन आपके लिए इन्फॉर्मेशन इन्फॉर्मेटिव रही होगी। हमसे जुड़ने के लिए ये Telegram ग्रुप का लिंक है, आप इससे हमसे जुड़ सकते हैं। उसके अलावा पीडीएफ भी यहीं से मिलेगा। व्हाट्सएप 8431840147 ये नंबर है, आप हमसे जुड़ सकते हैं। कोई भी सवाल है आप हमसे पूछ सकते हैं यहाँ पर। अगर हमसे जुड़ना है, बाकी हमसे Telegram पे जुड़ना है आपको, तो सुधीर ऑफिशियली आप, ये मेरा Telegram का हैंडल है, आप इससे भी हमसे जुड़ सकते हैं। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching, have a nice day.